Hello everyone, welcome back to sweet simple life. कैसे हो आप सब? Happy holidays, happy merry Christmas आप सभी को। जब तक ये मेरी वीडियो जाएगी क्रिसमस फिनिश हो गई होगी, सो I hope so आपकी क्रिसमस बहुत अच्छे से गई हो, फैमिली के साथ आपने बहुत सारा एंजॉय किया हो। सो, चलिए मॉर्निंग रूटीन start करती हूँ यहाँ पे। सो, आज को आज मैं आपके साथ बहुत कुछ शेयर करूँगी। मॉर्निंग टू नाइट रूटीन, जो मेरी diet plan है, जो लास्ट टाइम मैंने आपको बताया था कि मैं किस तरह से डाइट फॉलो करती हूँ। सो, यहाँ मॉर्निंग रूटीन है जो बेसिक होती है, सबसे पहले बर्तन वगैरह लगाना, ये वो। गर्म पानी कर लिया है मैंने यहाँ पे। सो अगेन मैं गर्म पानी पी पी रही हूँ यहाँ पे। मॉर्निंग में सबसे पहली मेरी मील जो होती है, ड्रिंक जो होता है वो ल्यूक वार्म वाटर होता है, प्लेन वाटर। और अगेन यहाँ मैं कोई doctor नहीं हूँ, ना ही medical advisor हूँ, मैं सिर्फ एक kidney transplant patient हूँ जिसे 23 इयर्स हो गए हैं kidney transplant किए हुए, और मेरी kidney भगवान की मेहरबानी से बहुत अच्छे से जा रही है because of the my diet. So बस मैं वही रूटीन आपके साथ शेयर करूँगी। सो, बस मैं जैसे मैंने कहा यहाँ पानी बहुत इम्पोर्टेंट है। सो, मैंने सुबह का पानी ले लिया है, उसके बाद मैंने थोड़ा बहुत योगा वगैरह किया और फिर यहाँ आके मैं अपनी दवाई ले रही हूँ रूटीन की मॉर्निंग की। So two two glass of water मैंने ल्यूक वार्म वाटर मॉर्निंग में लिया और अभी मेडिसिन के साथ मैं दो ग्लास और लूँगी पानी का। ये हमें रेगुलर वाटर लेना है, वो तो आप सबको पता ही होगा, क्योंकि दवाई एलोपैथी दवाई के साथ वार्म वाटर नहीं लिया जाता है। आयुर्वेदिक में कहा जाता है कि ल्यूक वार्म वाटर होना चाहिए। सो यहाँ मेक श्योर करना कि मैंने मेंशन किया है मॉर्निंग, अर्ली मॉर्निंग की ल्यूक वार्म वाटर। उसके बाद मैं यहाँ दवाई हमेशा रेगुलर वाटर से ही लेती हूँ। अच्छा, उसके बाद यहाँ पानी वगैरह हो गया। सो आपने देखा फोर ग्लास ऑफ वाटर मेरा चाय से पहले मैंने ऑलरेडी कंज्यूम कर लिया है। सो उसके बाद मैंने चाय पी और यहाँ कुछ ये मॉर्निंग की रूटीन चल रही है। अच्छा, यहाँ पर मुझे कई लोगों ने मैसेज किया कि आपकी डाइट शेयर करो। सो डेफिनेटली आप प्लीज़ प्लीज़ रिक्वेस्ट है, आप मेरी एवरी वीडियो वॉच कीजिए, सो आपको पता चलेगा मैं क्या खाती हूँ, क्या करती हूँ, कितने फ्रूट लेती हूँ, किस समय लेती हूँ, तभी आपको पता चलेगा। अदरवाइज़ मैं एक वीडियो में पूरा तो शेयर नहीं कर पाऊँगी डियर। और सेकंडली एक सीस ने मुझे मैसेज किया, उनकी एक साल हो गई है kidney फेल हुए, मैं उनका नाम डिक्लेयर नहीं करूँगी क्योंकि आ, इस प्राइवेसी पर्पस किसी को पसंद ना आए। सो, डेफिनेटली सिस आप ना बिल्कुल भी डिमोटिवेट ना होएं और अपना जो भी रूटीन कर रहे हो वो वैसे ही करें। बस इतना ध्यान रखें कि पानी बहुत सारा पिए, बहुत सारा पानी पिए। और मैं आपको इसके टिप्स भी देती रहूँगी किस तरह से हमें पानी पीना है, कैसे करना है। और यहाँ पर Mexican pizza बन रहा है, इसके लिए बीन्स वगैरह भिगो दिया था। सो एनीवे, जैसे मैंने कहा कि आप बिल्कुल टेंशन ना लें, आप बस इतना ध्यान रखें कि पानी को आपको गिव अप नहीं करना है। Water intake is most important. अच्छा, दूसरा, किसी और एक भाई हैं शायद, वो चैनल भी है उनके, लेकिन उन्होंने मुझसे मैसेज किया कि kidney कब मिलेगी। सो डियर, मैं doctor नहीं हूँ, मैंने पहले भी कहा मैं doctor नहीं हूँ, ये doctor डिसाइड करेंगे, आपकी बॉडी डिसाइड करेगी कितने। मैं भी तीन साल तक डायलिसिस पे रही हूँ, उसके बाद मुझे kidney मिली है। Kidney मैच होना भी एक बहुत बड़ी बात है, उसका भी टाइम लगता है, अनलेस आपके फैमिली में से कोई देता है तो डिफरेंट स्टोरी है। ये सारी चीज़ें आपको doctor सजेस्ट करेंगे, मैं नहीं। सो, यहाँ ये सेकंड मेडिसिन होती है, आप जो भी kidney transplant की गई उनको पता होगा, प्रेडनिसोन एंड मेरी विटामिन, वो मैं मिल्क के साथ कंज्यूम करती हूँ क्योंकि प्रेडनिसोन होती है वो उसके साइड इफ़ेक्ट काफ़ी होते हैं, हमारी सारी मेडिसिन के साइड इफ़ेक्ट काफ़ी होते हैं, इसीलिए वाटर इनटेक बहुत ज़रूर है जो वो फ्लश आउट करे बॉडी को। सो, यहाँ दूध के साथ मैं वो मेडिसिन ले रही हूँ ताकि उसकी साइड इफ़ेक्ट थोड़ी कम हो जाए। कोई भी फ्रूट भी ले सकते हो आप, मैं बनाना ज़्यादा पसंद करती हूँ, लेकिन मेरे घर में आज बनाना नहीं था इसलिए मैं दूध ले लिया है मैंने। और दूध और बनाना भी कई बार लेती हूँ, दोनों मिक्स करती हूँ। मिक्स मिक्स मीन्स बनाना खा लेती हूँ और दूध लेती हूँ। सो, हाँ, ये मेडिसिन की बात हो गई कि आपको बहुत मेक श्योर करना है कि मेडिसिन की साइड इफ़ेक्ट को अवॉइड करने के लिए आपको जो उसके लेबलिंग दिए गए हैं उसके ऊपर उसी तरह से आप उसे फॉलो करें। कई मेडिसिन होती है जो एम्प्टी स्टमक लेनी होती है, सो उसके साथ आप बहुत सारा पानी लीजिए, थोड़ा सा पानी से नहीं चलेगा, अदरवाइज़ उसकी साइड इफ़ेक्ट भी रहेगी, क्योंकि फ्लश आउट होना बहुत ज़रूरी है बॉडी में से। सो, और कई मेडिसिन है जो मिल्क के साथ ली जाती है, one of that prednisone. So मैंने वो इतने सालों से मेरा मिल्क के साथ ही मैंने उसे कंज्यूम किया है, और जैसे मैंने कहा बनाना के साथ। अच्छा, सेकंड क्वेश्चन बहुत सारे आ रहे हैं कि मैं मीट नहीं खाती हूँ तो क्या doctor ने मना किया है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं, doctor ने मुझे नहीं मना किया है। लेकिन मैं जैसे मेयोनेज़ हो गया, केक हो गया, वो चीज़ें खाती हूँ एक से बनी हुई, लेकिन वो इतना तो नहीं खाते ना, कभी कभार खाते हैं। सो लाइक बॉयल एग, आमलेट, ये इस तरह की चीज़ें मैं नहीं लेती हूँ।
सो प्रोटीन तो हमारे इंडियन डाइट में भरपूर पड़ा है ना, हमारे बीन्स में से मिलते हैं, ब्रेड हो गया, राइस हो गई, आ, क्या बोलते हैं उसमें, वीट फ्लावर हो गया, रोटियां जो हम खाते हैं सब में आता है प्रोटीन, तो कहीं ना कहीं हमें मिल ही जाता है उनमें से। और कितना लेती हूँ वो आपकी बॉडी पे डिपेंड करता है, doctor सब कैलकुलेट करते हैं, like it's all depends of your body, it's calculate by your age, weight and height, उस हिसाब से डिसाइड किया जाता है। सो मेरी एज, हाइट एंड बॉडी और वेट और क्या बोलते हैं लैब वर्क, उस हिसाब से मुझे 65 gram per day protein provide किया गया है doctor की तरफ से, डाइटिशियन की तरफ से यहाँ पे। सो मैं उस हिसाब से लेती हूँ। कई बार मुझे 65 ग्राम से आ, कम ही मैं कंज्यूम करती हूँ, ज़्यादा नहीं करती हूँ, ओवर नहीं जाने देती, कम चलेगा लेकिन ओवर नहीं, मेरी बॉडी के हिसाब से, मेरे लिए। आपकी बॉडी डिफरेंट होगी, आपके लैब वर्क के हिसाब से doctor आपको डिसाइड करेंगे कितना लेना है। लेकिन क्या होता है कि ओवर प्रोटीन वो फिर आपकी kidney को डेफिनेटली डैमेज करेगी। सो अनियन गार्लिक अपने डाइट में डेफिनेटली आप यूज़ करें, और गार्लिक अनियन जो है वो कुक्ड यूज़ करें, आ, कच्चा ना लें, क्योंकि हमारी एंटी रिजेक्शन मेडिकेशन है उसके साथ वो डायरेक्टली इंटरेक्ट करती है ये ये सारी चीज़ें। सो कई लोग कहते हैं कि बस कच्चा खा जाओ ये प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, वो हो जाएगी, ये हमारी बॉडी के लिए कहीं ना कहीं अप्लाई नहीं होती हैं ये ये सारी चीज़ें। सो अपने doctor से डेफिनेटली कंसल्ट करिए आप कि किस तरह से लेना है। कुक्ड गार्लिक अनियन वो आपको हार्म नहीं करेगी, वो डेफिनेटली आपको बेनिफिट्स देगी। गार्लिक पिल्स बहुत सारे अवेलेबल हैं मार्केट में, वो भी प्लीज़ हाईली रिकमेंडेड है, do not consume that. So यहाँ पर मैंने बीन्स की तैयारी कर ली है, बस इसे सौटे कर लेंगे मसाला डाल के। Mexican pizza बन रहा है जैसे मैंने कहा। सो ये देखिए इसमें बहुत सारे बीन्स आ रहे हैं। सो ये लंच मेरा फुल प्रोटीन होगा आज का। सो जितना मुझे चाहिए मैं यहाँ पे कंज्यूम करूँगी इस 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 तरह से प्रोटीन का। और सॉल्ट इनटेक तो जैसे आपको सबको पता है, doctor ने भी आपको रेकमेंड किया होगा कि सॉल्ट बहुत कम लेना है, इसीलिए मैं आपको हाईली रेकमेंड कर रही हूँ कि वाटर बहुत ज़रूरी है। सो ये सारी चीज़ों को फ्लश आउट करने के लिए स्पेशली हम जो एंटी रिजेक्शन मेडिकेशन ले रहे हैं उसकी साइड इफ़ेक्ट ना हो, इसलिए फ्लश आउट करना बहुत ज़रूरी है बॉडी को। और मैं हमेशा से ट्राई करती हूँ कि मेरा लैब वर्क, मेरी क्रिएटिन, जब भी मेरा लैब वर्क हो सो मेरी क्रिएटिन 0.9 टू 1 ही हो, जितना हो सके लो आए। सो उसके लिए पानी जैसे मैंने कहा बहुत ज़रूरी है, आपकी डाइट प्रॉपर होना बहुत ज़रूरी है। हाँ, मेरी भी क्रिएटिन कभी-कभी 1.4 और 1.7 तक चली गई है बीच में। इतने सालों में I think 2 या 3 बार इस तरह का लैब आया है। सो I was so worried about that. So फिर मैं डाइट को और भी स्ट्रिक्टली कर लेती हूँ उस समय और पानी ज़्यादा पीना स्टार्ट करती हूँ। सो फिर आ जाती है वो। अभी लास्ट मैंने अक्टूबर में मेरा लैब डन किया, उसमें मेरा 0.9 kidney क्रिएटिन आया है, which is very good 23 years के बाद। और अब डॉक्टरों का भी कहना है कि 23 years is very good, जो kidney इतनी लॉन्ग लास्टिंग रही है, टच वुड, भगवान की मेहरबानी है कि आगे भी रहें। और हाँ, ये बहुत ज़रूरी है, जैसे मैंने कहा पानी कंज्यूम करना, लेकिन डॉक्टरों का भी जैसे कहना है कि 23 इयर्स हो गए हैं, सो अब आपकी kidney शायद थोड़ी सी डाउन हो, लेकिन जिस तरह से आप मेंटेन कर रही हैं उस हिसाब से अभी तक नहीं लग रहा है कि कोई भी इश्यू आपको होगा। सो आई होपफुली ना हो, लेकिन इसकी कोई गारंटी भी नहीं है। मैं इतना आ, क्या बोलते हैं, अपने आप को महान नहीं बताऊंगी कि नहीं मैंने, लेकिन हाँ ध्यान रख रही हूँ बस इतना। और all as I I can tell you कि मैं बस ध्यान रख रही हूँ अपनी बॉडी का। जितना हो सके हम अपनी बॉडी का ध्यान रखेंगे तो बॉडी हमारी ध्यान रखेगी, बस सिंपल इज़ that. सो यहाँ ये Mexican pizza रेडी हो गया है। सो आप देख सकते हो इसमें बीन्स बहुत सारा डाला गया है, cheese है ऊपर, cheese में भी काफ़ी हद तक प्रोटीन होता है। सो सब कुछ खाना चाहिए, लेकिन बस वही। अच्छा, ये लंच हो गया, Mexican pizza मैंने खा लिया। और उसके बाद बहुत ज़रूरी है आफ्टर वन आवर मैं ल्यूक वार्म वाटर लेती हूँ। और ये जो बॉटल मैं भर रही हूँ यहाँ पे, इसमें आधा थोड़ा सा थोड़ा ज़्यादा गर्म हो गया ये पानी, सो मैं थोड़ा ठंडा पानी ऐड कर दूँगी इसमें। और ये बॉटल होल्ड करता है almost two and half glass of. So ये मैं रात को सोने से पहले अथवा तो नेक्स्ट मील में जो भी लूँगी उससे पहले मैं फिनिश करूँ इसे। ये मेरा गोल होता है। सुबह का एटलीस्ट सिक्स ग्लास हो जाए, सेवन भी हो जाता है कभी मॉर्निंग में लंच करने से पहले का, और ये लंच के बाद का टू एंड हाफ। उसके बाद मैं यहाँ पे फ्रूट लेती हूँ, कोई भी एक कोई भी एक फ्रूट ले लो, सीजनल ले लो या आपको जो भी पसंद हो। ये मैंगो अभी सीज़न नहीं है लेकिन बहुत अच्छी थी, सो मैंने मैंगो लिया। और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने वॉलनट लिया है, ये भी ऑप्शनल है, अगर आप पसंद है तो वॉलनट ले लो, आलमंड ले लो, कैस्यू ले लो। मुझे आलमंड कैस्यू इतना पसंद नहीं है, सो मैं वॉलनट वॉलनट ज़्यादा प्रीफर करती हूँ। अच्छा, उसके बाद ये last things of the day for me के लास्ट जो होती है वो मेडिसिन मेरी, जो हम लेते हैं एंटी रिजेक्शन के लिए। सो इसके साथ भी मैं दो ग्लास पानी लूँगी। सो इसके बाद मैं कुछ भी नहीं खाऊंगी, नहीं कुछ भी पानी अगर प्यास लगी तो पी लूँगी, लेकिन खाना नहीं जाएगा मेरे पेट में बिल्कुल भी इसके बाद। सो वो सारा जो मेडिसिन की साइड इफ़ेक्ट हो ना वो फ्लश आउट हो जाए मेरी बॉडी में से। और अर्ली मॉर्निंग उठ के मैं नेक्स्ट फिर से पानी पीती हूँ। सो आप समझ सकते हो कि कितनी फ्लश आउट हो रही है बॉडी में से, ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
सो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, मेरी हर वीडियो आप देखिए, उसमें मैं कुछ ना कुछ शेयर करती रहूँगी। और आपकी तरफ से कोई भी क्वेश्चन हो मेरे लिए, सो प्लीज़ कमेंट करें मुझे, मैं उसका आंसर देने का पूरा ट्राई करूँगी वीडियो थ्रू। और जो भी आपके क्वेश्चन हो प्लीज़ प्लीज़ आस्क मी। और आप मुझे इंस्टा पे भी कांटेक्ट कर सकते हो, वहाँ से भी मैं जितना हो सकेगा मैं आपके साथ टच में रहूँगी। सो आई होप सो आपको ये वीडियो पसंद आई हो। आपके लिए थोड़ी सी भी अगर हेल्पफुल हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। और चलिए फिर मिलते हैं एक अच्छी सी वीडियो के साथ। तब तक आप अपना और अपने परिवार का खूब सारा ध्यान रखिए। चलिए बाय बाय।